वेलकम जी लेट से स्टार्ट सो आज हम बात करते हैं एक स्टॉक के जो फंडामेंटली वेरी स्टॉंग है और आज के दिन में उसके जबरदस्त तेजी देखे जाई थी सो अगर आज के हम दिन की बात करते हैं तो आज एक दिन में यह स्टॉक्स 5.6% अपरा जैसे मार्केट ओपन होता है यह अप ओपन होता है और उसके बाद कंटिनिवस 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 की बेस भी यह उपर के ही दिसा में चला गया और आज के डेट में इस टॉक्स ने आपको 5.6% का प्रॉपिट दिया सिब आज एक दिन में तो 82 लेक के आसपास स्टॉक्स एर के आगे जिसमें 41% की डिलिवरी है तो आप समझें कि इस स्टॉक्स में इतने हीूज एमाउंट में आज ट्रेड हुआ है अगर हम बात करते हैं इसके लॉंग टर्म्स की चार्ट की तो आप लॉंग टर्म से देखोगे तो बहुत ही बढ़ियां एक सुन्दर जो लॉंग टर्म्स इन्वेस्टमेंट के लिए किसी कंपनी का प्राइस चार्ज होना चाहिए वह आप देखो कितना ब्यूटिफुली स्टार्ट हुआ थोड़ा सो डाउन थेन कंटिनीवास बेस पे अप जा रहा है संधे remove तो यहां संब टाँवल यहां सम्झाओ ठाट यहां यहां सबद्वल्स की अधिश्यावाट आटी त मिश्था हो सब्दा आं खिए बहुआом पिए फिरफ फिरफ पिदाउन फिरफ इसमें बिट्विन राती रहती रहती है गिरहवत आती रहती है कि लेकि लॉटास किया है और इसको फाइदा ही फाइदा आप देखए 88,000% का इस company ने अपने shareholder को returns दे चुका है तो इस stocks को एक लंबी period के लिए एक long horizon रखकर के investment perspective से अगर आप consider करते हैं तो surely एक बहुत ही अच्छा option है हाँ short period में तो देखूगा तो इसके अंदर में गिरावट है यह nature of market होती है कि price moment में price कभी गिरेगा कभी अप आएगा कभी गिरेगा कभी अप आएगा कभी अप आएगा कभी अप आएगा लेकिन overall five year, ten year, twenty year वे तो उसका period ऐसे डाइरेक्टिर में जा रहा है आगर आधा हम इसको compare करते हैं इसके census के आप देखोगे तो इस टॉक्स काफी उपर गया फिर गिर गया, फिर उपर गया, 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 फिर उपर गया, फिर उपर गया, फिर उपर गया, इस तरह से नेचर है, लेकिन अगर फिर भी अगर इसकी बात कर तीन साल पहले अगर आप इस stocks की अगर पीछली record की बात करें, weekly basis पे 5% का increment, आप monthly basis पे 5% का, एक साल में 52%, 3 year में 77%, 5 year 172, और 10 year में 800% का returns. तो अगर इसकी revenue की बात करते हैं, यह financially company का ऐसा, अगर देखो गए, इस company का revenue, 2017 से चार्ट दिखा रहा है, तो इसमें 22,000 करोण का था, then 25,000, then 29,000, then 33,000, then 32,000 करोण, तो आप देख सकते हो, revenue एक constant base पे, अब direction में जा रहा है, अगर हम इसके net profit की बात करते हैं, तो profit देखिए, पहले 4,000 करोण था, then 6,000 करोण, then 7,000 करोण, then 8,000 करोण, then 9,000 करोण, tremendous एक net profit किसी company का होना चाहिए, वो कैसा solid, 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 slow, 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 एक positive में growth दिखा रहा है, तो revenue और इसका profit, एक strong company का होना चाहिए, वो एक demonstrate कर रहा है, अगर हम बात करते हैं, इसके CAGR returns क्या इसे stocks ने आपको दिये, तो आप देखोगे, एक साल में इसने CAGR 45% का return, 3 year में 20%, 5 year में 21%, 10 year में 24% का CAGR compounded annual growth return, return on equity की भी बात करोगे, तो देखोगे, 13% and 40% continuous maintain करकर रखता है, अगर हम इसके balance sheet को check करें, कि balance sheet में क्या कहान है, इस company की पास क्या reserves है, क्या borrowing है, तो आप देखोगे, आप इस company का reserves, आप देखोगे, 37,000 करोड था, then 49,000 करोड़, 56,000 करोड़, 65,000 करोड़, 83,000 करोड़, आप continuous की पेस में increase हो रहा है, ऐसे chart भी demonstrate कर रहा है, आपको देखे, क्या solid तरीके से इसका reserves बढ़ता जा रहा है, और इसके revenue, अगर इसके company के उधारी कर्ज क्या है, revenue कर्ज भी, इसके 49,000 कर्ज था, 58 का करोड़, 66 का, 65 का हो गया था, दाइन इसने reduce किया अपने कर्ज को, आप 47 करोड़, तो आप देखे, अपने कर्ज जैसे बढ़ रहा है, उसके बाद इसने reduce करना सुरू कर दिया, तो किसी company की ये सबसे पहले target हो था, उसके पास इतने, तो company borrowing को लेती है, अपने business को expense करने के लिए, business को अगर हम इसके shareholder pattern को check करें, तो आप चेक करेंगे 26% share share, जो हमारे promoter के पास है, और 42% देखे हो तो FII के पास है, तो अधिकतर इसमें जो foreign institution इसमें investment कर रखा है, और DII 15% and 60% आप पब्लिक नहीं, तो इस company में foreign institution का सबसे ज़्यादा weightage है, 42% अगर जो ये बात है, ये एक private sector की बड़ी बेहतरीन strong company, I am talking about the Kotak Mahindra Bank, So Kotak Mahindra ने आपको के एक तरह का एक लंबा investment, एक long term horizon रखते हैं, तो ये stocks आपके लिए बेहतरीन हैं, और आज के rate में ये stocks थेहोगे तो 2000 पर trade कर रहा है, और इसके अगर बात करते हैं, intrinsic value, तो आज के rate में ये stocks अपने intrinsic value से ज़्यादा पर trade कर रहा है, return इसका काफी बेहतरीन है, FD, dividend उतना attractive नहीं है, लेकिन इसतना high rate होने के बावजूद, इतना अच्छा return देने के बावजूद, ये stock आज भी overboard zone में नहीं है, तो good time to consider for entry in these stocks, और no rate flag with respect to the management, अगर हम किसी company के management के बात करते हैं, कोई rate flag नहीं है, और आप देखोगे, ये sector की PE या 26 पे है, और ये मिल रहा है आपको 40 के PE, क्योंकि ये strong है, quality stocks है, fundamentally strong company है, तो surely इसके जो price है, वो high पे मिल रहा है, इतने high price PE होने के बावजूद भी ये stocks overbought zone में नहीं है, आप consider कर सकते हैं, इंटर के लिए, आप इसका chart भी देख लोगे, longer period अब का chart, तो क्या continuous base पे ये उपा direction में जा रहा है, छोटे छोटे पीरेट पे अप डाउन आप डाउन हाते रहते ह है, और ये कोई छोटा मोटा bank नहीं, ये large stock है, और आप देखोगे तो ये stock में 12th number का rank stocks आता है, और ये आप जानते हो bank financial market में काम करता है, private bank कह सकते हो, ये one of the top most reliable bank है, अगर हम इस bank की बात करते हैं, इस bank की business की बात करते हैं, तो कोटक महेंद्रा bank is diversified financial service, आई सारी सिर्फ एक ही में काम करता है, financial services में diversified different kind of business, आप देखो, retail banking, tertiary and corporate banking, investment banking, stock brokerage, vehicle finance, advisory service, asset management, life insurance and general insurance, so खोटक महेंद्रा is diversified, मैं इसकी multiple sector, multiple kind of business कर रहा है, आप retail जिसे नार्मल जो हम लोग bank की बात करते हैं, retail की बात करता है, investment banking की बात है, stock brokerage इसके पास है, vehicle financing करता है, advisory देता है, assets management की बात करते हैं, इसकी आप जो mutual funds की बात करते हैं, उसके में इसके पास है, insurance की में भी इसका presence है, तो कोटक महेंद्रा bank, one, the financial services is diversified, और आज के ड 3.3 करोण के पास है, इनके पास, अगर अगर इनके bank के अगर आप branches and network की बात करोगे, तो presently this bank operating 1600 branches and 2600 ATM in India, and 45% of its branches are located in the metro city, आप सुच सकता है, कि almost 50% के आज़ पास, इसकी जो जितने branches हैं, वो metro cities में, बड़े-बड़े सहरों में हैं, और rest 55% distribution in urban and semi-urban and ruler area में, तो इसका presence सिर्फ metro में है, urban में है, semi-urban में, ruler में, हर जगा है, तो business diversified, उसी तरह branch diversified, और ये across the north, east, west, different, different total branches इसके हैं, और आप ये बात कर गई, इस open the first international branch in 2019 दुबई, और इसका presence outside of country भी है, और राइट, तो अगर आज की डिटन बात हैं, जस्त एक घंटे पहले, financial express ने, other news में भी आ रहा था, कि कोटक महिंदरा सेयर, hits his 52-week high, जबकि sensex fall 500 points, still these banks are hitting, similarly, कोटक महिंदरा banks, OMC shop stops, या top budget stocks, का सकता कि ये एक तरह का top bank आज के date में था ये, तो आप बात करते हैं कि ये stocks की intrinsic value क्या होनी चाहिए थी, ठीक है, तो आप consider करोगे तो इसकी intrinsic value देखोगे, ये blue color, dark blue, इसकी intrinsic value, तो intrinsic value इसके thousand के नीचे होनी चाहिए थी, लेकि इस्टे लिए trade कर रहा है, ये आज से नहीं, काफी दिनों से ये अपने intrinsic value से देखो, ये इसकी current value, price value, जो market value, up-down, ये up-down हो चुकी, तो आप थोड़ी दिन के down थी लिएकि अगेन आप हो चुकी है, तो ये stocks, इसकी value, इसके fundamental, इसके business, diversified business के वज़े से ये अपने intrinsic value से ज़्यादा पर ही trade कर रहा है, और करता रहा है, अगर fundamental questions करते हैं, क्या, कोटक महिंदरा बैंक, एक long term investment के लिए अच्छा है, तो अगर जितना हमने भी तक analysis किया, fundamentalist company के very strong है, तो किसी company के fundamentally strong से मतलब उसके financial सही है, financial profit, revenue, profit, sales, balance, अच्छी है, इसका मतलब financially strong से, financially strong से, और उसका management में भी कोई risk नहीं है, अच्छा returns देता है, तो इस सारे point को consider करें, तो this stocks can be one of a good option for the long term investment, आप भी अपने point of view से इस stocks को पर analysis करो, research करो, and check करो, क्या ये bank आप के लिए, एक good stocks for longer period of time के लिए बन सकता है कि नहीं, लेकिन अभी तक की analysis से ये लगता है, कि banks fundamentally strong से, private sector का bank है, overseas में presence से, across the entire country में presence से, इसके revenue सही आ रहे है, profit सही है, balance इपराबर है, that means, आप इसको एक longer period के लिए consider कर सकते हैं, आज की rate में ये सहर अपने overvalued पर trade कर रहा है, अगर आज की देर इसकी intrinsic value बात करें, काफी lower है, लेकिन आज की rate में ये stocks आपको 256% premium value पर trade कर रहा है, so, आप अगर एक banking में, banking sector में, financial service में, आप एक तरह का investment करना चाहते हैं, एक long period के लिए, तो उसके लिए, codec, codec महिंद्रवैंग is one of the good options, और इसमें जितना लंबा period, एक साल, दो, साल, तीन, साल, चार, साल, पान, साल, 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 साल के लिए hold करते हैं, वो ऐसे वैसे इसका price momentum ऐसे, आप direction में जाएगा, तो आप analysis करो, जब आपकी analysis fit वरती है, आप किसी भी time पे इस stocks में investment कर सकते हो, कभी भी stock market में late नहीं होता है, आप late नहीं हूँ, आप analysis करो, आप research करो, आप के साल से बनता है, उसी दिन market में आप enter हो जाओ, उसी दिन investment कर लो, उसके बाद लंबे period के लिए छोड़ दो, आपका profit, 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 आपका investment पूरा होना चाहिए आपका research पूरा होना चाहिए, आपकी analysis पूरा होना चाहिए, और फिर आप इस business को जान जाओगे, समझ जाओगे, इसका business क्या है, ये business आने वाले 5-10 साल में क्या ये कोटक महिंद्रा बैंक का business चलता रहेगा, ये bank रहेगा कि नहीं रहेगा, डूब जाएगा, आप कैस balance sheet में, उसके पास कितने debt है, उसके पास कितने borrowing है, उसके पास कितने bank and balance है, उसके पास financial numbers, उसके sales कैसे आ रहे है, उसके growth, उसका profit growth किया होरा, उसका revenue growth किया होरा, ये सब सारे point को आप consider करो, consider करने के बास आप अपना analysis लगाओ, अपना दिमाग लगाओ, अपना एक तरह का बैटके सोचो और फिर सोचो कि यह क्या कोटक महिंदर बैंक एक long term investment के लिए आपके perspective से fit बैठता है आप business समझ गए surely you can go further longer period of times यह बहुती बहुती private sector का एक खास fundamentally strong share है और आप stocks को समझ भी गए if you want to investment तो इन है कि आज जितना पैसास से लोगा आज आप थोड़ा थोड़ा प funds है 2 से लगा दिया 10 से लगा दिया 15 से जिसे आपके पास अभलेवल monthly basis पे या weekly basis या by monthly basis पे जैसे आपके पास अभी लेवल फंड हो धिरे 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 दे नंबर आप शेर को accumulate करते रहें आपके पास stock market की सबसे जो बहतरीन बात है आपको अपने नंबरा पर stock को accumulate करन बढ़ाते जाना आए तभी आपका wealth create होगा अब accumulate करने के लिए एक ही बार सारा पैसे मत लगाए थोड़ा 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 जैसे आपके पास available होता है आप थोड़ा थोड़ा पैसे लगाते जाए नमर आप शेर को accumulate करते जाए क्योंकि आपने उसके business को समझा है fundamentally strong share है so this is the way you can look the market from this note I would like to say thank you for watching this video